Bhool Bhulaiyaa 3, Kartik Aaryan की हॉरर कॉमेडी में वापसी करेंगी Vidya Balan. Vidya Balan ने भूल भुलैया 2007 में मंजुलिका का किरदार निभाया और इस भूमिका के लिए उन्हें काफी प्रशंसा मिली। अनीस बज़मी की भूल भुलैया 2 2022 में उनके लिए कोई भूमिका नहीं थी क्योंकि यह एक अलग कहानी थी। हालाँकि प्रशंसकों ने उन्हें मिस किया। अब ऐसा लग रहा है कि विद्या बालन के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक विद्या बालन ने अनीस बज़मी की भूल भुलैया 3 के लिए साइन किया है, जो मार्च 2024 में रिलीज होगी। जब अनीस ने कहानी सुनाई तो विद्या को यह पसंद आई और वह फिल्म में शामिल होने के लिए सहमत हो गई। अब तारीखें और बाकी औपचारिकताएँ तय की जा रही हैं। वह अनीस के साथ एक पूर्ण फिल्म पर काम करने की इच्छुक है, एक सूत्र ने मिड डे को बताया। Kartik Aaryan भूल भुलैया 3 में रूह बाबा की भूमिका को फिर से निभाएँगे, लेकिन मुख्य अभिनेत्री को लेकर अभी भी काफी सस्पेंस बना हुआ है। क्या हम कियारा आडवाणी को फिर से देखेंगे या तब्बू किसी अन्य महिला भूमिका में वापस आएँगी? इस बात की घोषणा जल्द ही की जाएगी। यह फिल्म 2024 में दिवाली पर रिलीज होने वाली है। और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Movie Talkies, साथ ही अपने कमेंट्स लिखना, लाइक करना और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।